महाराष्ट्र में शिवसेना नेता संजय राउत ने चुनाव आचार संहिता को लेकर विवादित बयान दिया है। एक जनसभा में उन्होंने कहा, हम ऐसे लोग हैं, भाड़ में गया कानून, आचार संहिता भी हम देख लेंगे। जो बात हमारे मन में है वो अगर हम मन से बाहर नहीं निकाले तो घुटन सी होती है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा राफेल डील मामले पर दोबारा याचिका स्वीकार किए जाने को चौकीदार चोर है के रूप में पेश करने से कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी की मुश्किलें काफी बढ़ गई हैं। बता दें, राफेल डील मामले में सी जे आई रंजन गोगोई की अध्यक्षता वाली तीन सदस्यीय बेंचों का कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ कोई भी टिप्पणी नहीं की गई है। हालांकि राहुल गांधी पर सुप्रीम कोर्ट के बयान को गलत तरह से पेश करने का आरोप लगाया गया है, जिसे लेकर सुप्रीम कोर्ट ने राहुल गांधी को नोटिस जारी करते हुए बाईस अप्रैल तक मामले पर जवाब देने को कहा है। बी जे पी प्रत्याशी जयप्रदा के खिलाफ अश्लील टिप्पणी को लेकर समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान पूरी तरह से विवादों में घिरे हुए हैं। बता दें, आजम खान द्वारा दी गई टिप्पणी को बेहद अपमानजनक करार देते हुए योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश और मायावती पर आरोप लगाते हुए कहा कि बसपा सुप्रीमो मायावती एक महिला होने के बाद भी इस मामले पर चुप्पी साध रही हैं, जिससे ये साफ पता चलता है कि सत्ता के लिए ये कुछ भी करने को तैयार हैं। आजमगढ़ में करतालपुर पर केंद्रीय चुनाव कार्यालय का उद्घाटन भाजपा के लोकसभा सदर प्रत्याशी दिनेश लाल यादव ने किया। इस अवसर पर भाजपा के प्रदेश पदाधिकारी, क्षेत्रीय पदाधिकारी, जिला पदाधिकारी, मंडल अध्यक्ष, मंडल पदाधिकारी और कार्यकर्ता मौजूद रहे।
केंद्रीय कार्यालय का उद्घाटन हुआ है और पूरी तैयारी के साथ जो हमारी टीम है भारतीय जनता पार्टी की और जो भी हमारी सहयोगी पार्टियां हैं, सभी लोग मिल करके और आज यहां से बिगुल बजाएंगे। हमारे अध्यक्ष जी के निर्देश में, इनके आ, निर्देश में हम लोग जो है चुनाव की पूरी तैयारी के साथ में आज जो है शुरुआत कर देंगे।
नैतिक पार्टी ने उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में राजनाथ सिंह के खिलाफ सुचेता साहू को उम्मीदवार बनाया है। दावेदारी मिलने के बाद सुचेता साहू ने कहा, मैं शुरू से ही सामाजिक कार्यों से जुड़ी रही हूँ। मैंने बच्चों को निःशुल्क कंप्यूटर शिक्षा देने का काम किया है। ग्रामीण गरीब बालिकाओं के विवाह में मदद की है। इसके साथ ही साथ मैं वर्तमान में महिला समस्याओं पर काम कर रही हूँ। उन्होंने कहा, मैं आगे भी ऐसे ही अपनी सेवाएं देती रहूंगी।
श्रावस्ती में मतदाता जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जहां श्रावस्ती लोकसभा सीट पर छठवें चरण में बारह मई को मतदान होना है। वहीं मंडलायुक्त ने वरिष्ठ मतदाताओं को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मानव संसाधन विकास मंत्री मुरली मनोहर जोशी ने चुनाव आयोग को लिखे पत्र में कहा कि सोशल मीडिया पर उनके नाम से एक फर्जी पत्र वायरल हो रहा है। जोशी का कहना है कि चुनाव आयोग को इस पत्र की जांच करनी चाहिए। चंडीगढ़ के मनी माजरा स्थित ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स के लॉकर से पच्चीस तोले के सोने के साथ एक डायमंड रिंग भी चोरी हो गई है और चोरी करने वाला कोई और नहीं बल्कि बैंक का ही चौकीदार है। फिलहाल पुलिस ने उसे हिरासत में लेकर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है।